Hello everyone, welcome to GK Nice. Friends, उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा को लेकर जो आज हाई कोर्ट की खंडपीठ यानी लखनऊ में सुनवाई होने वाली थी, तो उसकी सुनवाई हो चुकी है। तो यहाँ पर बड़ी खबर है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अट्ठाईस जनवरी को होने वाली सुनवाई के बाद ही तय हो सकता है रिजल्ट, यानी कि अभी रिजल्ट का कोई भी न्यूज़ नहीं है कि कब तक रिजल्ट जारी होगा। तो आज इक्कीस जनवरी को जो हाई कोर्ट की खंडपीठ यानी लखनऊ में सुनवाई हुई है, उसको यथास्थिति रखते हुए यानी कि स्थगित करते हुए 28 जनवरी तक रोक लगा दी है। तो 28 जनवरी को अगली इसकी सुनवाई होगी। और इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली दफ़ा विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मिलती है आपको शिक्षक भर्ती और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं से जुड़ी सभी लेटेस्ट न्यूज़ें। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर जो कट ऑफ थी साठ और पैंसठ परसेंट, तो उसके लिए याचिकाएं डाली गई थी, तो उसका आज सुनवाई होनी थी, तो सुनवाई हो चुकी है और अब 28 जनवरी तक रोक लगा दी गई है भर्ती परीक्षा पर। और 28 जनवरी के बाद ही तय होगा कि भर्ती का रिजल्ट कब तक जारी होगा और कब तक नहीं जारी होगा। यूपी असिस्टेंट टीचर्स उत्तर प्रदेश में सहायक शिक्षकों के उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती के लिए 6 जनवरी को भर्ती परिणामों को घोषित करने पर 28 जनवरी तक रोक रहेगी। कोर्ट ने अगली सुनवाई 28 जनवरी तक टाल दी है। सोमवार को लगभग दो घंटे चली बहस के बाद हाई कोर्ट ने फिलहाल यथास्थिति बरकरार रखने का आदेश दिया है। अब 28 जनवरी को ही पता चल पाएगा कि शिक्षक भर्ती के नतीजे यानी कि रिजल्ट कब जारी होगा। इससे पहले कोर्ट ने सुनवाई के लिए 21 जनवरी की तारीख रखी थी और जिसकी सुनवाई हो चुकी है। अब 28 जनवरी को इसकी अगली सुनवाई होगी और तभी उसी सुनवाई में इसमें पता चल पाएगा कि शिक्षक भर्ती का नतीजा यानी परिणाम कब तक जारी होगा। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में सहायक शिक्षकों के उनहत्तर हज़ार पदों पर भर्ती के परीक्षा के क्वालिफाइंग मार्क को लेकर हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में चुनौती दी गई है। दर्जनों याचियों की ओर से दाखिल अलग अलग नौ याचिकाओं में सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019 के क्वालिफाइंग मार्क को लेकर चुनौती दी गई थी। तो जो क्वालिफाई रखा गया है सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा में साठ और पैंसठ परसेंट को लेकर, तो इसी पर याचिकाएं डाली गई है। तो इसकी सुनवाई अब 28 जनवरी को होगी और तब तक भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगा दी गई है। यही लेटेस्ट अपडेट था आज का। तो अच्छी लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.